नमस्कार दोस्तों, उदय किसी का भी अचानक नहीं होता है, सूर्य धीरे धीरे निकलता है और ऊपर उठता है। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपना YouTube channel Geeta Gyan में। आज हम बात करने जा रहे हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों का 5 जुलाई दिन सोमवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीज़ों से सावधान रहना होगा और सिंह राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे सिंह राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में आय का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी सिंह राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, आज सोमवार है, शिव जी का दिन है। कमेंट में दोस्तों जय शिव जी लिखें, शिव जी आपकी मनोकामना पूरी करें। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन ऑल पर दबाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, अब बात करते हैं आज के पंचांग की। 5 जुलाई 2021 दिन सोमवार। आज की तिथि है एकादशी। आज का नक्षत्र है वर्णी नक्षत्र। पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। आज सूर्य उदय होगा सुबह पाँच बज के अट्ठाईस मिनट पर और सूर्य अस्त होगा शाम सात बज के तेईस मिनट पर। दोस्तों, आज का शुभ समय है सुबह ग्यारह बज के सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों आज आपको शुभ कार्य करना चाहते हैं तो आप इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। साथ ही आपको बताएं, आज का अशुभ समय है दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट से शाम चार बज के पैंतीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, आज आपका लकी नंबर है फाइव और शुभ रंग है फिरोजी, आसमानी और नीला। दोस्तों, अब बात करते हैं आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं कि लगातार मिल रही है असफलता तो अपना चाणक्य के ये टिप्स होंगे सफल और मिलेगी कामयाबी। आइए जानते हैं। जीवन में सफलता हासिल करने को लेकर चाणक्य ने अपने नीति ग्रंथ यानी चाणक्य नीति में कई बातों का वर्णन किया है। इन नीति के रास्ते पर चलकर कोई भी अपने जीवन को सही रूप दे सकता है और अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है। आचार्य ने नीति शास्त्र के छठे अध्याय के एक श्लोक में कामयाबी के मूल मंत्रों का वर्णन किया है। आइए जानते हैं आचार्य चाणक्य सफलता के मंत्रों के बारे में। नंबर वन, लक्ष्य पर केंद्रित होना। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि व्यक्ति को अपने लक्ष्य पर एक शेर की तरह नजर रखनी चाहिए। जैसे शेर अपने शिकार पर नजर गड़ाकर रखता है और मौका पाकर शिकार पर झपट पड़ता है, वो अपने शिकार में वो अपने शिकार में सफल इसलिए हो पाता है क्योंकि उसका ध्यान उसके लक्ष्य पर केंद्रित रहता है। नंबर टू, एकाग्रता। आचार्य चाणक्य कहते हैं व्यक्ति को किसी भी क्षेत्र में सफलता मिलेगी या नहीं, यह उसकी एकाग्रता शक्ति पर यह उसकी एकाग्रता शक्ति पर निर्भर करता है। किसी भी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए अन्य चीजों से ध्यान हटाकर लक्ष्य केंद्रित करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति के लिए सफलता की राह आसान हो जाती है। नंबर थ्री, ईमानदारी से मेहनत। आचार्य चाणक्य कहते हैं किसी भी काम में सफलता उसके प्रति ईमानदारी से की गई मेहनत पर निर्भर करती है। काम छोटा या बड़ा कैसा भी हो, उसे पूरी इच्छा शक्ति के साथ करना चाहिए। नंबर फोर, ऊर्जा।
आचार्य चाणक्य कहते हैं, व्यक्ति को किसी भी मुकाम पर पहुँचने के लिए एक सफर को तय करना पड़ता है, लेकिन कई बार व्यक्ति सफर के बीच में हिम्मत हार जाता है और विफल हो जाता है। ऐसे व्यक्ति को सफर के अंत तक ऊर्जा से उत्प्रेरित होना चाहिए। अंत तक हार न मानने वाला व्यक्ति सफलता को हासिल कर पाता है। दोस्तों, आपको चाणक्य नीति ज्ञान से कुछ अच्छा सीखने को मिला हो तो एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, अब बात करते हैं आज के राशिफल के बारे में। आज का दिन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, मानसिक शांति को प्राप्त करने के लिए एवं तनाव के कारणों का समाधान करें। आज के दिन धन हानि होने की संभावना है, इसलिए लेन देन से जुड़े मामलों में जितना आप सतर्क रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। जिन लोगों से आपकी मुलाकात कभी-कभी होती है उनसे बातचीत और संपर्क करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आप अनुभव करेंगे कि आपके प्रिय का आपके प्रति प्यार वाकई बहुत गहरा है। कामकाज के मामले में आज आपकी आवाज पूरी तरह सुनी जाएगी। अगर आप किसी विवाद में हैं तो आप लड़ाई झगड़े से दूर रहें और आप उस पर बातचीत ना करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अपने जीवन साथी के साथ आप आज एक शानदार शाम गुजार सकते हैं। साथ ही साथ आपको बताएँ, आज अधिकारी वर्ग से आपको पॉजिटिव रिस्पांस मिलेगा। आज माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा। अनियमित दिनचर्या के कारण आज आपको आलस और थकान महसूस होगी। किसी से बात करते समय अपनी बाड़ी पर संयम रखें। लंबेट्स के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। इस राशि के इंजीनियर्स के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। आय में अनियमितता आप में से कुछ लोगों को चिड़चिड़ा बना सकती है। साथ ही साथ आपको बताएँ, आज आप अपनी जिम्मेदारियों को समझेंगे। अपने प्रतिद्वंदियों से आगे रहने के लिए व्यवसायिकों को मेहनत करनी पड़ेगी। धन की स्थिति अच्छी बन सकती है, वाहन सुख की भी प्राप्ति हो सकती है। आंख मूंद कर दूसरों पर भरोसा ना करें, आपको हानि हो सकती है। आप निजी जीवन में महत्वपूर्ण निर्णय लेने में सफल रहेंगे। जीवन साथी के साथ दिन बिताएंगे और भगवान विष्णु की आप आराधना करें तो आपके लिए अच्छा होगा। साथ ही साथ आपको बताएं, सामाजिक व जनसेवा के कार्यों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकते हैं। आप सामाजिक कार्यों के लिए चंदा इत्यादि भी दे सकते हैं। जीवन साथी के साथ किसी रोमांचक स्थल की आप सैर पर जा सकते हैं, जिससे आपको मन को थोड़ी शांति मिलेगी। आप दोनों का भावनात्मक लगाव बढ़ेगा, जिसके चलते आप उनके लिए कुछ कीमती उपहार भी खरीद सकते हैं और आप उन्हें ये उपहार दें तो आप दोनों को एक खुशी का अनुभव होगा। साथ ही आपको बताएं, आपके विरोधियों पर यह समय काफी भारी पड़ने वाला है, क्योंकि कार्य क्षेत्र में तरक्की होने व प्रमोशन मिलने से वे देखते रह जाएंगे। साथ ही साथ आपको बताएं, आप अपने घर के लिए आराम या विलासिता की कुछ वस्तुएं खरीद सकते हैं। अतिथि आपकी शाम को खुशनुमा और यादगार बना सकते हैं। अपने जीवन साथी के साथ अपनी भावनाओं को साझा करने के लिए आज का दिन बहुत आदर्श दिन है। आज दिन भर के दौरान आप पर काम का दबाव बढ़ता रहेगा। इसके कारण आपको अपने कार्य को पूरा करने के लिए विलंब का सामना करना पड़ सकता है।
आपकी दिनचर्या अनिष्टा दुर्दिनताओं के कारण भंग हो सकती है। बड़े और प्रमुख निर्णय लेने से बचें, आपके लिए अच्छा रहेगा। आज आपके हैरान और परेशान होने की संभावना है। सभी प्रकार के तर्क वितर्क और लड़ाई झगड़े से आप दूर रहें, आपके आने वाले समय के लिए अच्छा रहेगा। साथ ही आपको बताएं, अधिकतर समय व्यक्तिगत तथा पारिवारिक कार्यों को पूरा करने में ही व्यतीत होगा। किसी निकट संबंधी के साथ चल रहा वाद विवाद आपके प्रयासों से दूर होगा। कुछ समय रुचिपूर्ण कार्य में व्यतीत करेंगे तो आपको सुकून और शांति मिलेगी। समय में आए बदलाव की वजह से अपनी दिनचर्या में सुधार लाना जरूरी है। कोई निजी संबंधी आपके बनते कार्यों में कुछ व्यवधान पैदा कर सकते हैं। बच्चों के साथ कुछ समय व्यतीत करने से उनका आत्मविश्वास बढ़ेगा। मीडिया तथा ऑनलाइन कार्यों से संबंधित अधिक से अधिक जानकारी लेने का प्रयास करें। इस समय रिटेल और दैनिक इनकम पर अधिक ध्यान दें। आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी, परंतु जरूरत अनुसार कार्य पूरे होते जाएंगे। दाम्पत्य जीवन में गलत फहमियों को स्थान दाम्पत्य जीवन में गलत फहमियों को स्थान ना दें। आपसी सामंजस्य रखने से घर का वातावरण भी खुशनुमा बना रहेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की। तो दोस्तों, आज पारिवारिक वातावरण आज खुशनुमा बना रहेगा। साथ ही बड़े साथ ही बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद आपके घर परिवार पर बना रहेगा। और दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच किसी पारिवारिक मुद्दे को लेकर थोड़ा मनमुटाव काना सुनी हो सकती है। और अगर आप ध्यान दें तो जरा सी समझदारी से वातावरण पुनः ठीक हो जाएगा। साथ ही आपको बता दें, घर परिवार व व्यवसाय संबंधी सभी कार्य में जीवन साथी का सहयोग मिलेगा और आपसी भावनात्मक संबंध भी मजबूत होंगे। परिवार के साथ मनोरंजन व डिनर के लिए जाना यादगार पलों में शामिल होगा। पति पत्नी के बीच संबंधों में नजदीकी आएगी। बस आज आप उनसे जो भी कहें शांति व प्यार से कहें। साथ ही आपको बता दें, किसी प्रिय से आज मुलाकात पुरानी यादों को फिर से ताजा करेगी। और दोस्तों, आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुत ही अच्छा दिन रहने वाला है। इस दिन का आपको लाभ उठाना चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की। तो दोस्तों, स्वास्थ्य को लेकर आपको ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। बस आज आपको काम की वजह से थकान व कमजोरी महसूस हो सकती है। इसके चलते आपको थोड़ा आराम करना चाहिए। साथ ही आपको बताएं, आप अपने स्वास्थ्य को और भी अच्छा रखने के लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और रोजाना योगा व्यायाम करते रहें। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन ऑल पर दबाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन मिलती रहे।